ये हमारे पास एग्जाम्पल नंबर पाँच। एग्जाम्पल नंबर पाँच के अंदर यहाँ पे पहले से लिखा है कि सी एफ का एक भाग ज्ञात करना है, यानी कि पूरक फलन का भाग ज्ञात करना है, तो पूरक फलन सी एफ को ही बोलते हैं। तो सी एफ का हमें भाग ज्ञात करना है, तो यहाँ पे सबसे पहले तो हम इसको मानक रूप में लिखेंगे। तो ये होता है इसका मानक रूप। मानक रूप के अंदर यहाँ पे डबल अवकलन का गुणांक वन होना चाहिए, तो मैंने वन बना दिया, तो ये इक्वेशन आएगी इस तरह से। अब ये हो गया यहाँ पे पी और ये हो गया यहाँ पे क्यू। अब हम इसको आगे सोल्व करेंगे तो पी और क्यू को अलग अलग करके लिखेंगे। तो मैंने पी और क्यू को यहाँ पे अलग अलग सोल्व करके अलग अलग करके लिख दिया है यहाँ पे। तो हमारे पास पी ये है और क्यू ये है। अब यहाँ पे भी हमें डायरेक्ट पता नहीं चलेगा इसको देखने से कि हमें किस तरह से गुणा करना चाहिए या क्या ऐड, क्या इसमें ऐड करना चाहिए ताकि हमें जीरो मिले, तो हमें पता नहीं है यहाँ पे हम किस तरह से सोल्व करेंगे। लेकिन मैं यहाँ पे पहले तो इसका आंसर बता देता हूँ, फिर इसको मैं प्रूव करके दिखाऊंगा कि हम किस तरह से इसको सोल्व करेंगे। तो मैं इसका आंसर लिख देता हूँ डायरेक्ट। ये होता है one plus P plus Q equal to zero. ये इसके अंदर सेटिस्फाई करेगा और ये जब भी सेटिस्फाई करता है तब हमारे पास एम का मान होता है वन, और एम का मान वन होगा तो और इसका जो हल होता है, यहाँ हमारे पास एम का मान हो गया वन, एम का मान वन हो गया तो एम का मान जब भी वन होगा तो इसका सी एफ होता है इस तरह से y इक्वल टू ई की पावर एम एक्स। तो यहाँ पे m का मान वन रखेंगे तो हमारे पास e की पावर x आएगा। अब ये वन कैसे आया, इस इक्वेशन के लिए m का मान वन कैसे आया, तो ये हम प्रूव करेंगे अब आगे। तो मैं इसको प्रूव करके बता देता हूँ अभी आप। यहाँ अब हम ये प्रूव करेंगे कि यहाँ पे जो m का मान आया था हमारे पास वो आया था वन, वो m का मान वन कैसे आया, क्योंकि इनको देखने पे तो हमें पता नहीं चल रहा है। तो यहाँ पे हमारे पास जो m का मान ज्ञात करने के लिए जो सूत्र थे दो, वो उन दोनों सूत्रों को हम देखेंगे। तो यहाँ पे प्रूव करेंगे हम m का मान वन कैसे आया है। तो यहाँ पे देखो एक फॉर्मूला तो हमारे पास ये है और दूसरा फॉर्मूला होता है हमारे पास m m minus one plus P m x plus Q x की power two equal to zero. ये होता है दूसरा फॉर्मूला। इस फॉर्मूले के लिए जो होता है ये होता है इस तरह से y इक्वल टू एक्स की पावर m, ये होता है इसका सी एफ का भाग। इसके लिए होता है y इक्वल टू ई की पावर एम एक्स। तो यहाँ से हम m का मान प्राप्त करेंगे। मैं इसको सोल्व करके दिखाऊंगा कि m का मान मिलता है या नहीं मिलता। आप इससे ट्राई करना, आपको पता चलेगा कि m का मान मिलेगा या नहीं मिलेगा। नहीं मिलेगा तो क्यों नहीं मिलेगा, किस तरह से इसको सोल्व करेंगे, आप इसको सोल्व करके देख सकते हो। इससे m का मान मिलता है, मुझे पता है क्योंकि मैंने इसको सोल्व करके देखा है, इससे m का मान मिलता है, इसलिए मैं यही फॉर्मूला आपको डायरेक्ट बता रहा हूँ। तो मैं यहाँ अभी यहाँ पे इसको सोल्व करूँगा और m का मान प्राप्त करके आपको बताऊँगा, और आपको ये भी बताऊँगा कि आप किस तरह से यूज में लोगे इस फॉर्मूला को, किस तरह से m का मान प्राप्त कर सकते हो, ईजीली क्या होगा, ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले अब हम इसको आगे सोल्व करते हैं। तो यहाँ पे देखो मैंने यहाँ पे p और q का मान रख दिया, p और q का मान रखने पर हमें ये इक्वेशन मिलेगी। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो भी यहाँ पे बटे हुए में होता है सबसे पहले हम उसको हटाएंगे। तो मैं इस समीकरण को गुणा करूँगा थ्री माइनस एक्स से, तो मुझे ये इक्वेशन मिल जाएगी। अब यहाँ पे देखो इसके गुणनखंड करके हम इसको आगे सोल्व करते हैं, लेकिन गुणनखंड करना हमेशा पॉसिबल नहीं होता, कभी कभार तो हम कर ही नहीं पाते हैं, हो रहा हो तो भी दिखता नहीं है हमें जल्दी से कि गुणनखंड होगा या नहीं होगा।
तो यहाँ पे मुझे नहीं पता नहीं कि गुणनखंड कर पाऊँगा या नहीं कर पाऊँगा, मुझे जटिल दिख रहा है, तो मैं यहाँ पे श्रीधराचार्य विधि लगाकर ही एम का मान प्राप्त करूँगा। Example नंबर चार में हमने गुणनखंड किया था, आप वहाँ पे भी श्रीधराचार्य विधि लगा सकते हो। तो मैं यहाँ पे श्रीधराचार्य विधि लगाता हूँ। तो यहाँ पे देखो श्रीधराचार्य विधि होगी इस तरह से, m equal to minus के बी प्लस माइनस रूट में आएगा फिर बी एक्स स्क्वायर माइनस का four A C upon two A. ये जो बी होगा या एम का गुणांक होगा, एम का गुणांक होगा यहाँ पे ये नाइन माइनस का फोर एक्स और ये आएगा माइनस के चिन्ह के साथ, तो ये तो हो जाएगा बी। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ये तो है बी। ए होगा हमारे पास एम की पावर टू का गुणांक, एम की पावर टू में यहाँ पे है थ्री माइनस एक्स, तो ये होगा हमारे पास ए। और सी होता है जिसके अंदर एम नहीं होता, यहाँ पे इस फंक्शन में एम नहीं है तो ये पूरा हो जाएगा इसका सी। तो अब यहाँ पे ये इक्वेशन में हम मान रखेंगे यहाँ पे और इसको सोल्व करेंगे तो हमें एम के दो मान मिलेंगे और वो दोनों मानों में से जो रियल मान होगा कांस्टेंट होगा वो हमारा होगा एम का मान, और ऐसा नहीं मिलेगा तो फिर ये सूत्र के लिए एम का मान पॉसिबल नहीं होगा। तो हम आगे सोल्व करेंगे, देखेंगे कि हमें एम का मान मिलता है या नहीं मिलता। तो यहाँ पे सबसे पहले तो एक स्थिति बता सकता हूँ मैं आपको, यहाँ पे बी एक्स स्क्वायर माइनस का फोर ए सी, ये यहाँ से हल होगा तभी हमें इसका आगे आंसर मिलेगा, वरना नहीं मिलेगा। अब मान लो यहाँ पे रूट में फंक्शन बच गया और यहाँ पे वैल्यू है जो एक्स के पदों में बच गई, फिर तो हम इसको सोल्व ही नहीं कर पाएंगे। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन को सोल्व करने का ये तरीका है कि सबसे पहले हम केवल इसको सोल्व करेंगे, ये सोल्व हो रहा है तो ही हम आगे सोल्व करेंगे, वरना हमें पहले ही पता चल जाएगा कि ये इक्वेशन लगेगी या नहीं लगेगी। मतलब कि दोनों इक्वेशन में हम का मान निकालेंगे तो दोनों में हम सबसे पहले यही चेक करते हैं। तो यहाँ पे देखो सबसे पहले मैं इसको सॉल्व करूंगा बी एक्स स्क्वायर माइनस का फोर ए सी, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया बी एक्स स्क्वायर माइनस का फोर ए सी, तो यहाँ पे मैंने बी, तो बी के स्थान पे तो ये आएगा माइनस के नाइन, ये माइनस के आएगा फिर कोष्टक में आएगा नाइन माइनस फोर एक्स, और इसकी पावर टू करना है हमें क्योंकि बी की पावर टू है तो इसकी पावर टू करेंगे तो हमारे पास आएगा नाइन का एक्स स्क्वायर हो गया इक्यासी प्लस फोर एक्स का एक्स स्क्वायर होगा तो यहाँ पे हो जाएगा सोलह एक्स एक्स स्क्वायर, और फिर यहाँ पे आएगा क्योंकि माइनस के टू ए बी, तो टू ए बी के स्थान पे यहाँ पे ये हो जाएगा फिर इस तरह से, है ना। तो यहाँ पे मैंने पावर टू को ओपन कर लिया। फिर उसके बाद में आता है माइनस के फोर ए सी, तो यहाँ पे देखो ये फोर था यहाँ पे, तो ये कैसे आया मैं आपको बता देता हूँ। ये जो सी था इसमें से मैंने तीन कॉमन ले लिया, तो यहाँ पे हो जाएगा टू माइनस के एक्स। अब ये सी का मान हम यहाँ पे रखेंगे तो फोर तो पहले साथ और ये तीन इससे फोर से गुणा होंगे तो हो जाएंगे बारह, और ये हो जाएंगे एक्स टू माइनस एक्स है यहाँ पे सी के अंदर, और ये सी गुणा होगा ए से, यानी कि यहाँ पे ये इससे गुणा हो जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा ये गुणा होगा थ्री माइनस एक्स से, तो इन दोनों को हम गुणा करेंगे फिर, तो गुणा करने के बाद हमें ये इक्वेशन मिलेगी। तो हमारे पास यहाँ पे b x square minus four a c ये इक्वेशन बन गई। इस इक्वेशन को हम सोल्व करेंगे, एक्स की पावर टू के जितने भी पद है उनको सबको कैलकुलेट करेंगे, एक्स के जितना भी पद है यहाँ पे एक्स के एक्स वाला उनको भी कैलकुलेट करेंगे, जो कांस्टेंट है उनको भी हम कैलकुलेट करके एक साथ लिखेंगे। तो हम इसको सोल्व करेंगे तो हमें ये इक्वेशन मिलेगी। देखो यहाँ पे जो माइनस के बारह था तो मैंने इसको अंदर गुणा कर दिया तो हमें ये इक्वेशन मिली। अब यहाँ से आप देख सकते हो यहाँ पे है सोलह एक्स की पावर टू माइनस बारह एक्स की पावर टू, इन दोनों को हम एक साथ कर लेंगे और यहाँ पे ये जो है सेवेंटी टू एक्स और ये सिक्सटी एक्स, इन दोनों को साथ में कर लेंगे और ये जो कांस्टेंट है इक्यासी और ये माइनस के बहत्तर, इनको हम एक साथ में लेंगे और हम इस इक्वेशन को इस तरह से लिख सकते हैं। तो ये जो इक्वेशन है तो यहाँ पे आपको दिख रही है कि ये यहाँ पे पूर्ण वर्ग है, यानी कि यहाँ पे इसको पावर टू के रूप में लिख सकते हैं। तो अब हम इसको आगे सोल्व कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे पावर टू है और यहाँ पे देखो यहाँ पे इस पे रूट लगा हुआ है, तो ये रूट से पावर टू कैंसिल हो जाएगा। तो अब मैं इस इस इक्वेशन में ये मान रख देता हूँ मैं यहाँ पे, तो माइनस बी, तो यहाँ पे बी का मान मैंने रख दिया, तो बी का मान यहाँ पे रखेंगे तो ये प्लस में हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे पहले से माइनस में है। यहाँ पे देखो यहाँ पे माइनस में है पहले से, तो यहाँ पे बी का मान हमारे पास माइनस में था, तो ये माइनस से इस बी का माइनस कैंसिल हो गया और हमारे पास ये आ गया। और ये जो मान था ये मैंने यहाँ पे रख दिया और नीचे आता टू ए, तो टू ए का मान मैंने यहाँ पे रख दिया। टू तो ऐसे कैसे ए होता हमारे पास ये थ्री माइनस एक्स, तो यहाँ पे थ्री माइनस एक्स लिख दिया मैंने। अब हम इसको सोल्व करेंगे तो हम, हम यहाँ से रूट को हटा के लिख सकते हैं आप। तो यहाँ पे मैंने रूट को हटा दिया और इस तरह से लिख दिया। अब इसको सोल्व करने के लिए हम प्लस और माइनस दोनों चिन्ह लेंगे, तो प्लस चिन्ह के लिए हम सोल्व करेंगे तो हमें ये इक्वेशन मिलेगी। पॉजिटिव के लिए यहाँ पे प्लस का चिन्ह लेंगे और इसको सोल्व करेंगे तो हमें एक मिलेगा, यानी कि एम का मान हमें मिल मिल गया है यहाँ पे। ये देखो एम का मान यहाँ पे वास्तविक संख्या मिल चुकी है हमें, तो हमारा क्वेश्चन तो यहीं पे हो गया, हमारा आंसर तो यहीं से आ जाएगा कि हम यहाँ पे एम का मान वन यूज में लेंगे। लेकिन दूसरा मान भी देख लेते हैं हम माइनस के लिए क्या आता है, तो माइनस के लिए करेंगे तो हमें देखो ये इक्वेशन मिल गई यहाँ पे। हम इसको और आगे सोल्व करने की कोशिश करेंगे तो हमें ये इक्वेशन मिलेगी यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे देखो माइनस ये दो को अंदर गुणा कर दिया मैंने और गुणा कर दिया, और यहाँ पे देखो ये छः को कॉमन ले लिया ऊपर से, आप अंदर गुणा भी कर सकते हो। मैंने यहाँ पे छः को कॉमन ले लिया ताकि मैं दो को कैंसिल कर सकूँ। तो यहाँ पे देखो फिर भी यहाँ पे एक्स के पद बच रहे हैं, यानी कि इसको सोल्व नहीं कर सकते आगे, एक्स का पद रहेगा इसमें और एक्स तो रहना ही नहीं चाहिए क्योंकि एम के एम का जो मान होगा वो रियल नंबर होना चाहिए और कॉन्स्टेंट होना चाहिए। तो यहाँ पे ये तो कॉन्स्टेंट नहीं है, ये एक्स आ गया। और यहाँ पे देखो ये तो कॉन्स्टेंट मान है, ये रियल नंबर है, तो हमारे पास एम का मान वन मिल चुका है। यानी और इस इक्वेशन के लिए हमारे पास सी एफ होता है वाई इक्वल टू ई की पावर एम एक्स। तो यहाँ पे ये जो वन है वन यहाँ पे रखेंगे तो हो जाएगा ई की पावर एक्स। तो हमारे पास सी एफ का मान आ गया है इस तरह से। तो इस इक्वेशन से हमें सी एफ का मान मिल चुका है, तो दूसरी इक्वेशन सोल्व करने की आवश्यकता नहीं है। अगर इस इक्वेशन से मुझे यहाँ पर मान लो यहाँ पे मुझे आइटा वन मिल जाता तो आइटा वन को हम सोल्व नहीं कर सकते, या फिर यहाँ पे मान लो मुझे ऐसा मिल जाता कि यहाँ पे भी एक्स का फलन मिल जाता, यहाँ पे वन के स्थान पे मुझे एक्स मिल जाता तो भी मैं ये फिर नहीं होता, फिर दूसरी इक्वेशन काम में लेते। लेकिन हमारे यहाँ पे इसी इक्वेशन से हमें एम का मान मिल चुका है तो दूसरी को सोल्व करने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपको प्रश्न में लिख दिया जाए कि पूरक फलन का भाग ज्ञात कीजिए, तब आपको दोनों इक्वेशनों में से कोई सी भी एक इक्वेशन को सोल्व करना है, एक सूत्र को, उससे नहीं आएगा तो फिर दूसरी को सोल्व करना है। ज़रूरी नहीं है कि आपको एक ही बजी में आंसर मिल जाए। मैंने भी यहाँ पे इसको सोल्व किया, दोनों को ट्राई किया, तब जाके मुझे पता चला कि इससे आंसर आ रहा है। तो जिससे आंसर आया मैंने आपको केवल वही इक्वेशन बताई है यहाँ पे। अब इस इस वीडियो के बाद में हम ये क्वेश्चन सोल्व करेंगे इसके कि हम जो इक्वेशन होगी, अवकल समीकरण होगी, उसको किस तरह से सोल्व करेंगे, सी एफ का भाग को यूज में लेंगे हम वहाँ पे। तो इसलिए हमने यहाँ पे पांच Example किए ताकि हम सी एफ का भाग ज्ञात करना सीख सकें। अब हमारे वीडियो से आपको यदि हेल्प हो रही हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और यदि आपको हमारे वीडियो क्रम वाइज से यहाँ पे यूट्यूब चैनल पे नहीं मिल पा रहे हैं तो हमारा जो ऐप है Curiosity Foundation नाम से, आप उन्हें डाउनलोड कीजिए। वहाँ पे आपको पूरा जो सिलेबस है वो व्यवस्थित तरीके से मिल जाएगा, तो वहाँ पे आप अच्छे तरीके से पढ़ सकते हो।